दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप अपने मोबाइल का recharge kab khatam होने वाला है kaise pata kar सकते हैं। तो दोस्तों, इसके लिए आपको क्या करना है, किसी भी एप्लीकेशन को इंस्टॉल नहीं करना है, सिर्फ आपको इस वीडियो में जो है लास्ट तक बने रहना है और आपको बिना किसी एप्लीकेशन इंस्टॉल किए ये जानकारी मैं आपको जो है देने वाला हूं। तो आपको क्या, आपको क्या करना है, सबसे पहले अपने मोबाइल में जो है डायल पैड को ओपन कर लेना है। तो यहाँ पर आपका सिम जो है जियो, एयरटेल, वी आई कोई सा भी हो, आप यहाँ पर सारी सिम का जो है पता कर सकते हैं कि आपके मोबाइल का जो है recharge kab khatam होने वाला है या किस तारीख को आपका जो है recharge khatam होगा। दोस्तों, यदि आपके पास जो है जियो का सिम है तो आपको यहाँ पर जियो के सिम के लिए आपको यहाँ पर डायल करना है बारह सौ निन्यानवे और इस नंबर पर आपको यहाँ पर एक मिस कॉल कर देना है। जैसे ही आप यहाँ पर मिस कॉल करते हैं, आपके पास एक जो है मैसेज रिसीव होगा, उसमें आपको अपनी जो है सिम का नंबर दिखाएगा। उसके बाद आपको अपने जो है, आपके रिचार्ज की जो है एक्सपायरी डेट दिखाएगा और आपके पास जो है अवेलेबल नेट भी आपको यहाँ पर शो होगा। इसी तरह यदि आप वी आई का सिम यूज करते हैं तो आपको यहाँ पर डायल करना है star one two one hash और आपको यहाँ पर star one two one hash से आप अपने जो है वी आई सिम का जो है पता कर सकते हैं कि आपका जो है recharge kab khatam होने वाला है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर आपको जो है अपना मोबाइल नंबर शो होगा। यहाँ पर आपको अनलिमिटेड वैलिडिटी जो है दिखाई देगी पैक की। तो इस तरह से आप यहाँ पर पता कर सकते हैं। यदि आप जो है airtel का सिम यूज करते हैं तो आपको यहाँ पर डायल करना है star one two one star two hash. इस नंबर को डायल करके आप इसी तरह से अपनी जो है airtel सिम की डिटेल को जो है चेक कर सकते हैं, उसका रिचार्ज जो है कब ख़त्म होने वाला है। तो इस तरह से आप अपने जो है किसी भी सिम का जो है बिना किसी।